जब जब भारत में संसत्र का सत्र चलता है तब तब विदेश में कोई ना कोई रिपोर्ट छपती है BBC की डॉकुमेंटरी संसत्र शुरू होने से ठीक पहले आई थी जनवरी में हिंडनबर्ग की रिपोर्ट बजट सत्र शुरू होने से ठीक पहले आई थी आज बर्बस विपक्ष ने जब संसत सत्र का विशे उठाया तो यह और साफ हो गया कि इसका मतलब ये संदे बहुत गहरा हो जाता है कि सीमा पार से विपक्ष के कुछ ऐसे तार जुड़े हुए हैं कि भारत के हर संसत सत्र के दौरान एक अव्यवस्था का वातावरन उत्प किया जाए हिंदिनबर्ग के दौरा इस प्रकार का वक्त वे और उस समय जब लगभग नियमा नुसारतों संसत का सत्र चलता होना चाहिए था और उसके उपर विपक्ष ने जिस प्रकार से साथ समंदर पार से उठे उस सुर में ताल मिलाने का काम किया है ये अपने आप मे पहली घटना नहीं है विगत कई वर्षों से आपने देखा जब जब भारत का संसत का सत्र शुरू होता है भारत की जाच एजनसियों में से का जाच का सामना कर रही एक कंपनी हिंदिनबर्ग के द्वारा साथ समंदर पार से एक सुर उठाया जाता है और सारा विपक्ष उ है कि वो संसत्सत्र के साथ उसका संबंद जोड़ देते हैं पूछना चाहता हूं विपक्ष से किसका आरत यह हुआ कि आप ये कोई पता था कि संसत्र के दोरान ही वो रिपोर्ट आनी थी और यह मैं इसलिए देश के प्रबुद लोगों से कहना चाहता हूं विगत कई वर जिनबर्ग की रिपोर्ट वजट सत्र शुरू होने से ठीक पहले आई थी कभी रिलिजियस फ्रीडम की रिपोर्ट आती है कभी किसानों को लेकर कमेंट आता है विदेश से तो कभी ग्रेटा थंबर्ग का स्टेट्वेंट यह सारे सीक्वेंस जाके देख लिजेगा संसत् सत्र का विशे उठाया तो यह और साफ हो गया कि इसका मतलब यह संदे बहुत गहरा हो जाता है कि सीमा पार से विपक्ष के कुछ ऐसे तार जुड़े हुए हैं कि भारत के हर संसत्र के दौरान एक अव्यवस्था का वातावरन उत्पन किया जाए और यह बात हम गंभीरता से कह रहे हैं कि विपक्षी दल भारत में अस्थरता और अराजकता उत्पन करना चाहते हैं क्योंकि अभी हाली में संपन चुनाओ भारत की इतिहास के एकलोते चुनाओ थे जब साथ समंदर पार से बैठे हुए किसी धन कुबेर ने कहा जौर सोरस ने कि मैंने एक बिलियन जांदीजी। अनेक प्रकार्ची चीजों की आपेक्षा करते हैं। कॉंग्रिस और विपक्ष के नेता जाके विपक्ष से अपेक्षा करते हैं कि भारत में हाथ्टक शेप किया जाए और मैं पुनह गंभीडता के साथ कहना चाहता हूँ कि भारत के अंदर ये आर्थिक अराज़क्ता उत्पन्न पर ने करना चाहते हैं भ्रम के द्वारा, चाहें विशे भारत सरकार की कंपनी का हो, या कोई निजी कंपनी का हो, यह वही लोग हैं जिनोंने एक साल पहले का था, LIC डूब गया, इनोंने का था, SBI डूब गया, इन की सजार करोड का प्रॉफिट डर्थ किया जो प्राइवेट और गवर्मेंट दोनों की कंपनी जमिला के और टाइम आई है एच एल ने उनतीस हजार करोड का रेविनिव दोहजार तेश चोवीस में अब से भी क्यों पर अटाइक है मैं पूछना चाहता हूं कि आप ये करकर क्या काम करना चाहते हैं और मैं जम्मेदारी के साथ कहता हूं सिर्फ सामने रख रहा हूं हमेशा कॉंग्रेस विदेशी कंपनियों के साथ क्यों खड़ी रहती आज से नहीं 30-40 साल पहले से यह बताएए 1984 में यूनियन कारबाइट क को इन्होंने होई जा जाम बैटके भगाया था Union करबाइट के साथ कौंख़ा था कॉंग्रेस बो फोर्स के साथ कौण खड़ा था और BBC के साथ कौंग्रेस हंडनबर्फ के साथ कौंग्रेस और फिर भी कहूbab दी गंदी जी एक British company में काम भी कर चुके मैं इसका नाम था और विदेश्ट में छपने वाली चीजों में और आपको ध्यानों के जरी वाली अभी बोल चुके हैं कितना मुश्किल होता नियोर्क टाइस में छपवानना ये वर्ड है उनका वन रिकॉर्ड तो मैं पूछना चाहता हूं एक लाइन में कि ये विदेश्ट के संस्थानों स ये कौन सा याराना है कि भारत के आर्थिक संस्थान के हर विशय के उपर आपका निशाना है देखिए अपोजिशन पहले भी इस विशय पर बात करती रही जे किसी का अधिकार जब एक बिंदु मैं और भी कहना चाहूंगा जो 40 संसत सत्थ के दोरान कि नोंने बात कही तो बिजनस एडवाजरी कमेटी में तेह हुआ कि संसत्थातर का सत्र आउसान होगा मैं स्वैंबर भी बिजनस एडवाजरी कमेटी के मैंबर हूँ तो बताए कि कॉंग्रेस से लोग तो उसमें थे तो अब सत्र का आवसान सब्स विचार करके हुआ उसके बाद इससे connection एक बाद बहुत साफ हो जाती है कि उनको इस बात क्या की तैयारी थी या आशा थी कि सत्र के दौरान ये रिपोर्ट आनी चाहिए शायद वो लोग किसी कारण वस चूग गया हो कि सेंटर को पता था ये रिपोर्ट आने वाली है इसलिए सत्र जल्दी खत्म कर दिया गया नहीं मैंने तो आपको बता दिया ये आज नहीं पिछले चार-पांस सालों में BBC की डॉकुमेंटरी दो हजार तेईस में हिंडनबर्ग की रिपोर्ट चाहें रिलिजस फ्रीडम की रिपोर्ट हो ग्रेटा थनबर्ग का बयान हो किसानों के उपर बयान हो ये सब के सब संसत्तर के दौरान आएं कि रिए लाओ बयान हो ये सबस्क्राइब की रिए ये आएंस के लिए इनबर्ग ये ये आएंस